हेल्लो एवडिवन आपने जोई रही हाँ छे सब्जेक्ट बेजिक मैथेमेटिक्स आने आ सब्जेक्ट नी इंदर यूनिट नंबर फोर छे वेक्टर मेंस सदिस आनना आ यूनिट मा ठी जे जी टीउ एक्जाम नी इंदर जान्युआरी 2020 ना क्विस्चन पेपर मां जे क्व है वेक्ट क्विस्चन नंबर फई क्विस्चन नंबर फाई जे यूनिट नंबर फोर वेक्टर मेंस सदिस मात ही जे पूछा क्विस्चन एन रोगे आ दे तो उसमे टोटर नंबर फोर गे। है और हर एक question के जो मार्क है 4 वो question हुआ 8 मार्क का तो टोटल 14 मार्क का पुछा गया था यह last question पेपर के अंदर तो आज हम start करेंगे question number 5 जो है उनके पहले और जो दूसरा question है first and second question वो solve करेंगे इस वीडियो के अंदर तो see यह जो है वो question number 5 एक है question number 1 है वो क्या है question if x equal to यह हमें एक vector दिया हुआ है see 2j minus 3i plus 7k y equal to minus 4i minus k plus 5j and z equal to minus 3k plus j minus 2i then find the direction cosine of resultant force and see x, y, z are force मतलब जो x, y अने z होई तो परिणामी बढ़ना d cosine सोधो तो आपना सोधवानों सुँँँँचा question ने अंदर d cosine means direction cosine but किसका find करना है the resultant force का यहनों मतलब सुँँँद से परिणामी बढ़ना तो आपना सोधव प्रतम तो उसनों करूपड से परिणामी बढ़ सुदूपड से means resultant force हमें find करना पड़ेगा वो कहां से find करेंगे तो जो forces हमें दिये हुआ है मतलब कि जे बढ़ो आपने आप्याज है यह बद्दान आप्रसों करें सो सर्वाडो addition करेंगे तो हमें क्या मिलेगा resultant force तो हम start कहां से करते है पहले जो force दिये है मतलब कि x, y and z उनको हम लिखते है और उनको किस तरह से लिखते है c x equal to जो भी दिया है यह वो लिखा है अब देखिए यह i, j, k के form में है बराबर i, j, k ना स्वरूप मां छे तो ए सिक्वेंस मां छेके नए ए चेक करवानू छे तो जो सव प्रथम आई यहां सूँ छे j वाड़ी term छे पछी i वाड़ी आनक k तो आपड़े i, j के सिक्वेंस मां आपड़े नए स्वरूप प्रथम रियर्रेंज करी सो तो कैसे करेंगे यह minus 3i जो है उनको पहले लिखा है 3j वाली तो यह क्या आएगा plus 2j plus 7k तो उनको हम इस तरह से लिख सकते है यह जो i, j के form में है वेक्टर उनको हम इस तरह से लिखेंगे minus 3, 2, 7 किस तरह से लिखा यह जो है वो i, j, and k के जो कोफिसेंट है वो लिखने है कौन सा है i का minus 3, then j का 2, and k का जो कोफिसेंट है वो है 7 मतलब i, j, and k ना सह गुणों को लखवाना चलो अब आपने जो इस हूँ, वीजो जी अपने बड़ा एपो छे force a, y देखो, यह y लिखा हुआ है यहाँ पे यह minus 4 आई तो है, y लेकिन अभी बाद में क्या लिखा है k, तो हमें i के बाद क्या आता है, j तो पहले क्या लिखेंगे plus 5 j and then लिखेंगे हम minus k और उसको यह form में लिखेंगे, तो क्या आएगा minus 4, 5, minus 1 similarly, अब हम दिखेंगे z so c, यहाँ पे z लिखा है यह, जो दिया है वो अब उसको हम sequence में लिखते है तो पहले i की टम लिखेंगे, तो क्या आएगा minus 2i, त्यार पच्छी j, j सुच प्लस j आन्ने त्यार पच्छी k वाड़ी टम मतलब, minus 3k यह आपड़ा ती लखा से minus 2 minus 3 तो आ रिते आपने x, y अने z यह तीनो जो forces दिये है वो हमने लिख दिये, right सो हम क्या करेंगे अभी यह तीनो जो force है उनका हम total करेंगे add करेंगे उनको तो हमें क्या मिलेगा resultant force मिलेगा, मतलब क्यो परिणामी बर्ड मर से तो यह लख्यू छे जो resultant force means परिणामी बर्ड यह आपने सानाथी दर्शा आएउँ छे f-bar यह सूँ छे आजे आपना तौन बड़ो आएपा छे x, y, and z यह बद्दानों सर्वाड़ो तो जो x equal to सूँ छे आपना पर वेक्टर सदिस minus 3, 2, 7 y equal to minus 4, 5 minus 1 यह लिख्खा and z equal to जो भी है यह सदिस यहाँ पर लिख्खा है अब हम क्या करेंगे सभी का हम एडिसन करेंगे तो वेक्टर का एडिसन किस तरह से होता है सदिस का देख्ये यह तीनों क्या है हमारे वेक्टर से मतलब 3 सदिस हो छे यह 3 तोन आपना सदिस हो छे सरवालो तो बद्धा सदिस हो न यह प्रथम गटक छे that means जो फर्स्ट एलिमेंट है उनका हम एडिसन करेंगे देख्ये minus 3 then यह plus minus क्या हो गया minus 4 and then यह plus minus minus 2 यह हो गया पहले अलिमेंट का है बाद में हम क्या करेंगे कॉमा अब सेकन अलिमेंट हो 2 तो यह लिखा है plus यह 5 plus यह 1 similarly अब यह कॉमा करेंगे then थोड़ अलिमेंट 7 यह लिखा है यह plus और यह minus plus minus minus 1 then plus minus minus 3 इस तरीके से हम एडिसन करेंगे तो क्या आएगा minus 3 minus 4 minus 2 answer आएगा हमारा minus 9 then 2 plus 5 plus 1 आएगा 8 7 minus 1 minus 3 आएगा 3 तो यह हमें क्या मिल गया यहाँ पे resultant force मतलब के परिणामी बर्ड हवे जे आपन यह परिणामी बर्ड मलड़ू छे आपन ने परिणामी बर्ड मलड़ू छे तो किस तर से वो फाइड करेंगे तो देखे ये हमारा force मिला resultant force परिणामिक बढ़ एन्हों अप्रसों लेश हो आ रिदे magnitude of force तो किस तरह से find करेंगे ये square root के अंदर ये minus 9 है उनका square then ये 8 plus 8 का square then ये plus 3 का square तो see minus 9 square क्या आ जाएगा आपका 81 minus जो है वो square है power तो हमारा क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा गेडी then 8 square means 64 3 square means 9 तो बद्धान आपड़ा सर्वाड़ा करी सू 81 बद्धा चौन से बद्धा 9 आणसर आफसे आपड़ा 104 पन सो मानांग नो आणसर जे छे force नो बढ़नो केटला आफसे आपड़ा वर्ग मूल मा एकसो ने चौपपल चालो तो आपड़ा पर आप force पन छे इनो मानांग पन छे तो बद्धा आपड़ा डिक कोसाइन न सोधी सु तो आपड़ा आर इदी लखवानो रेशे कि direction cosine of resultant force मतलब कोनू आपड़ा सोधवानो छे आ resultant force मतलब केशू चे परिणामी बर्ब इना आपड़ा सोधवाना छे d cosine means direction cosine तो परिणामी बर्ब आपड़ा कोयो छे जो आईरवा F bar बराबर तो सु लखवाना डिक कोसाइन आपड़ा define केरा छे L M अने N तो L केरेते लखवाना छे जे सदिस माटे आपड़ा सोधवाना छे सदिस को आपड़ा परिणामी बर्ब means resultant force एना प्रथम element एक के ओक वासे minus 9 तो लखवाना डिवाइड बाई एनू मानांक मतलब वर्गमोवाना एक्सो ने चोपपण similarly M के वरेते लखवाना लखवाना मतलब के 8 8 डिवाइड बाई वर्गमोवाना एक्सो चोपण अने N के वरेते लखवाना लखवाना मतलब के 3 तो 3 डिवाइड बाई मॉडूलस F बार means 3 डिवाइड बाई स्क्वेर रूट 154 तो ये जो है वो सारे जो 3 जो है L, M, N, N वो क्या हो गए हमारे direction cosine किसके ये जो resultant force मिलाना हमें उनका ओके जो जे परिड़ा में बड़ आपना मुड़ियो छे F बार एना डिक कोसाइनों काया चाए आपड़ा L, M, N, N तो खुबज easy example छे आए example त्रों माखने इंदर पूछाया छे चलो तो आपड़ा वह बीजा नम्बोन एक्जाम्बोन जो इसू C, H छे question number 5A ना बीजो नम्बर question number 5A सूच है if vector A मतलब सदीस A आपन आप्यों छे xj plus 2xi minus 4k and b equal to xi minus 2j plus k are perpendicular to each other then find the value of x मतलब यह जो दो vectors दिये हुए है a bar और b bar मतलब मैं ऐसा बोलता हूं बार आप ऐसा भी बोल सकते हो a vector और b vector वो दोनों case से है एक दूसरे से perpendicular to each other है तो यह condition है तो हमें क्या find करना है find the value of x गुजरातीमा पन सवाल लख्यों छे जो सदीस a औने सदीस b परस्पल लम होईतो x ने किम्मतों सो दो और सवाग्रथम आपने स्टार्ट क्या थी करी सूँ जिस सदीस आप्याँ छे आपने a और b यह आपने सवाग्रथम लख्यी सूँ तो सून थसे जो सदीस a सूँ आप्यों छे cm लख्यी दो त्यार पच्छी चेक करो कि i, j के सिक्वंस माँ छे तो जो सवाग्रथम आईसू छे j त्यार पच्छी छे i तो आपने एना सवाग्रथम सिक्वंस माँ आपने गोठवी देईसू रियर्रेंज करीसू तो शून लख्यीसू पहले i वाड़ी टम लख्यीसू सप्रथम तो 2xi त्यार पच्छी j मतलब xj अने माइनस 4k तो एने मारे ij के ना स्वरूप माँ ना लखूँ होई रिमूउब करूँ होई तो के विते लख्यीसू i नो 100 गुणक के टलो छे 2x तो 2x, j नो 100 गुणक x x k नो 100 गुणक के टलो छे आपड़ा माइनस 4 तो आता हमारे ij सदिस थे यह a त्यार पच्छी लख्यीसू तो इस b वेक्टर b क्या है x i माइनस 2j प्लस k तो c यहाँ पर सिक्वंस में यह देखो i, j, n, k तो direct हम लिखेंगे क्या हैंगे coefficient of i, x आएगा तो यहाँ पर लिखा है then comma coefficient of j क्या हैगा माइनस 2 and then coefficient of k equal to 1 तो जो है वो दो हमें यह वेक्टर मतलब के सदिस जे आपड़ा आप्या छे इज आपड़ा लख्या छे हवे condition कही छे कि जे आपड़ा जे 2 सदिसो छे a और b मतलब जो दिए हुए जो वेक्टर है a और b वो एक दूसरे से क्या है perpendicular to each other है मतलब परस्प के वाच एक बिजाना लम छे जो 2 सदिसो परस्प लम होई means if two vectors are perpendicular to each other then dot product between these two vectors is equal to 0 मतलब के 2 सदिसो वच्चे नो जो dot गुणा कार छे एक वो थसे तमारो सुन्दियो तहीं आपड़ा पर 2 सदिसो क्या क्या छे a और b तो बनने वेक बिजाना परस्प लम छे means perpendicular to each other तो वेक्टर a and b के बीच में जो dot product है वो क्या होगा 0 तो यह condition हमने रखी अब सी क्या करना है यह जो वेक्टर a है वो रखो क्या है 2x x minus 4 dot so इस बीच है यह रखे दो x minus 2 1 equal to 0 अब इनको solve करना है तो यह जो दो वेक्टर है उनके बीच में dot product करना है हमें तो कैसे आएंगे 2x into x देखो यह आया बीच में plus आएगा then x into minus 2 यह लिखा है then plus minus 4 into 1 equal to 0 तो सी यह दोनों का multiplication हम क्या लिखेंगे 2x square then यह plus minus क्या हो जाएगा minus 2 into x मतलब 2x अन्य त्यार पच्छी plus minus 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 4 4 into 1 क्या हो जाएगा 4 तो यह equation है हमारा अब उनको हमां solve करना है तो सी कीस तर से करेंगे यह तीनों टर्म देखेंगे मालब तोना तोना तोन पच्छी एमां सूं common निकड़े छे जो बे common निकड़े छे राइट तो 2 को हम common ले लेंगे निकड़े तो देखो यहाँ पे 2 common ले आए तो बाकी की जो remaining term है उसको हम bracket में लिखेंगे तो क्या रहेगा देखो यहाँ से 2x square है 2 common निकल गए तो क्या रहेगा x square then minus यहाँ से 2 निकल गए तो क्या रहेगा only x then minus 4 है 2 निकल गया तो क्या रहेगा 2 तो यह remaining term हमारी क्या आएगी यह x square minus x minus 2 अब सी यह 2 constant है वो right size जाएगा तो क्या आएगा 0 by 2 उसका answer तो क्या आएगा 0 ही हो जाएगा तो यह 2 हमारा 0 हो जाएगा तो हम क्या लिख सकते है यह x square minus x minus 2 equal to क्या लिख सकते है हम 0 अब देखे यह हमारा एक quadratic equation आएगा है तो आप अच्छे द्विगात समी करना आएगी गयो तो आपने सो करी सो है न अवा या वो पाड़ी सो right हम उनके क्या करेंगे factors को find करेंगे तो देखो किस तरह से हम direct करेंगे तो सी यहाँ पर x square जो है उनके आगे कुछ भी नहीं है तो हम direct कर सकते है कैसे तो सी यहाँ पर क्या है minus 2 है right और main तो देखे यह 2 है तो 2 के factor कौन-कौन से आएगे 1 and 2 आएगे अब यह दोनों factor है यह हमारा quadratic equation है मतलब कि द्विगात समी करांच है तो यह नहीं कितला वाए वाए मरस है 2 दो factor जो है वह हमें मिलेंगे तो यह दो factor हमारे पास है 1 and 2 उनकी sign अभी decide करनी है वो किस तरह से करनी है कि हम दोनों का multiplication करेंगे तो मारा answer क्या आना चाहिए minus 2 और दोनों का addition करेंगे मतलब कि बद्नेवनों शर्वाड़ करीशूं तो सुँ आवो जो यह answer आपड़ो आ एकस नो 100 गुणक मतलब minus 3 ले minus 1 answer आवो जो राइट तो आपड़ा कहरी रिते है यहनी sign नक्की करीशूं तो जूओ minus 2 करीशूं प्लस 1 तो minus 2 plus 1 हम multiplication करें तो क्या है गया यह 2 into 1 2 plus minus minus 2 तो यह multiplication minus 2 आ गया और हम addition करेंगे प्लस 1 minus 2 तो answer क्या है कि हमारा minus 1 तो वो क्या हो गया x का coefficient मतलब x नो 100 गुनक थे गयो तो आपड़ा 2 वह हो क्या हो पड़से आपड़ा के तो लखिसूं आपड़ा होई आप प्लस 1 चे तो आपड़ा लखिसूं x plus 1 into x minus 2 equal to 0 देखो यहां पर यह step है अब हम लिख सकते है x plus 1 equal to 0 और x minus 2 equal to 0 दोनों को हम separate लिख सकते है तो देखे x की किम्मत हमें चाहिए x की value चाहिए तो हम क्या करेंगे यहां पर plus 1 को right side लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा minus 1 एक value जो है x की क्या ही हमारी minus 1 उनके बाद यहां पर x minus 2 equal to 0 है तो यह minus 2 को हम right side लेके जाएंगे तो क्या जाएगा plus 2 x की value और कितनी है दूसरी 2 ready so x की यहां पर दो value मिली हमें एक x equal to minus 1 and x equal to 2 यह हमारा answer हो गया so actually बहुत ही easy है मैं आपको यह पूरा बताता हूँ तो आप यह page देखके आप calculate कर सकते हो खुझ से भी practice कर सकते हो यह है question number 5a का second question है right first question जो है वो यह रहा वो already मैंने बताया है तो यह जो दो question है वो आप अपनी हिसाब से देखे समझे और practice करना next video में हम यह question paper के जो बागी के जो question है उसके बारे में discuss करेंगे करेंगे